तो फ्रेंड्स, आज मैं बना रही हूँ paneer ki sabji और इसे बना करके खा करके आप लोगों को बिल्कुल ढाबे और रेस्टोरेंट वाली फीलिंग आने वाली है। बहुत बहुत ज़बरदस्त बनेगी और बिल्कुल बेसिक से मसाले घर की चीज़ें से इसे बनाएंगे, बहुत ज़्यादा खर्चा नहीं करेंगे। ढेर सारा काजू, बटर, ये सब कुछ भी आपको बाहर से लाने का, ख़रीदना की ज़रूरत नहीं है। फिर भी बहुत ही ज़बरदस्त ये सब्ज़ी बनके रेडी होगी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, इसे बनाने के लिए हमें इस तरीके का paneer लेना होगा। इसकी में जो छोटे-छोटे कट होते हैं वो नहीं लेना है, क्योंकि जो paneer है उसको भी मैं अलग तरीके से कट करके पीसेस बताऊंगी। तो देखिए, paneer को ना मैंने बीच से में दो कट लगा दिया, तो इस तरीके से लंबे में थ्री पीसेस निकल गए। अब इस तरीके से थोड़ा तिरछे करके चाकू को और हम इस तरीके से कट करेंगे तो बिल्कुल स्टार शेप में ये paneer हमारा कट के रेडी हो जाएगा, बिल्कुल ट्रायंगल शेप में। तो इस तरीके से शेप जो कट होता है तो बहुत ज़्यादा अच्छा दिखता है। हमेशा हम चौकोर शेप में कट करके बनाते हैं, लेकिन इस बार आप इस तरीके से कट कीजिएगा, बिल्कुल अलग दिखेगा, लुक बहुत ही अच्छा लग रहा है, देख सकते हैं। तो इसी तरीके से सारे paneer को मैं कट कर लेती हूँ। तो देखिए, काफ़ी मोटा था तो बहुत बड़े-बड़े पीसेस लग रहे थे मुझे, तो मैंने उसको ना बीच से कट कर लिया है। तो ज़्यादा हो गया है paneer के पीसेस भी और थोड़ा पतला भी हो गया है, तो बहुत अच्छा दिख रहा है, देख सकते हैं इस तरीके से। बहुत ज़्यादा मोटा था तो मैंने बीच से इस तरीके से कट लगा दिया है। तो सारे paneer को मैंने इसी तरीके से कट करके रेडी कर लिया है। अब मैं इसको एक प्लेट यानी कि थाली के अंदर डाल करके और अभी मैं इसे साइड में रख लेती हूँ। और इससे पहले मैं थोड़ा प्याज टमाटर वगैरह कट कर लेती हूँ। तो देखिए, प्याज को मैंने पहले से छील करके रेडी करके रखा हुआ था और दो मैं मीडियम साइज़ के प्याज ली हूँ और उसको बीच में कट लगा देंगे, यानी कि चार चार पीसेस हम करके रेडी कर लेंगे। और दो मीडियम साइज़ के देखिए यहाँ पर मैं टमाटर ली हूँ। टमाटर आप इससे भी ज़्यादा पके हुए जो काफ़ी रेड कलर के होते हैं वो है तो वो ले लीजिए, मेरे पास जैसा था मैंने वही ले लिया है। उसको भी कट कर लेंगे। अब एक बर्तन लीजिए, उसको गैस पे रखेंगे और उसमें हम बड़े चम्मच से एक चम्मच इसमें ऑयल डाल देंगे। आप बटर भी यहाँ पर डाल सकते हैं। और उसके अंदर सारा प्याज जो है, दो प्याज दो टमाटर डाल देंगे और ढेर सारे यहाँ पर मैंने लहसुन को छील के रखा है वो डालेंगे। दो साबुत कश्मीरी लाल मिर्च मैंने डाला है और एक चम्मच जीरा डालेंगे, थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे। तो गरम मसाला मैंने थोड़ा सा दालचीनी लिया है और दो लौंग लिया है और गरम मसाले में थोड़ा सा जीरा था वो ले लिया है। उसमें थोड़ा सा और मैंने ऑयल डाल दिया है, पानी डाला है और इसे ढक करके दो चार पाँच मिनट के लिए हमें पका लेना है, यानी कि उबाल लेना है। तो देखिए, पानी कम पड़ गया था इसलिए नीचे से थोड़ा सा पकड़ लिया है, लेकिन जला नहीं है। अब उसी के अंदर मैं काजू डाल रही हूँ। काजू को पहले से मैंने फुला लिया था, अब इसे उबालना नहीं है। इसी तरह से मैं ढक देती हूँ और नीचे इसे रख देंगे ठंडा होने के लिए। उसके बाद इसे हमें पीस लेना है। तो अब मैं यहाँ पर ले रही हूँ दही। तो ये चार से पाँच चम्मच है, जो खाने वाला चम्मच होता है उसी से मैंने लिया है पाँच चम्मच दही।
और एक चम्मच भर के मैंने यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर लिया है। आधा चम्मच के हिसाब से हल्दी पाउडर, एक चम्मच भर के मैंने धनिया पाउडर लिया है और नमक डाल दिया है स्वाद के अनुसार। और काली मिर्च, जीरा का पाउडर मैंने साथ में पीस के रखा था, उसको भी डाल लेंगे। तो देख सकते हैं बेसिक मसाले जो डेली घर पे यूज़ करते हैं वही मसाला मैंने इसके अंदर सारा डाल दिया है। और उसके अंदर थोड़ा सा पानी डाल के अच्छे से इस तरीके से इस मसाले को हम बढ़िया से मिक्स कर लेंगे दही के साथ में। तो देखिए ये मसाला रेडी हो गया है। बहुत ज़्यादा कुछ अलग से मैंने मसाला नहीं डाला है। अब इस मसाले को हम paneer के अंदर डाल देंगे। जितना सारा मसाला है ना इसको डाल देंगे हम। और डाल करके इसे paneer के साथ अच्छे से मिक्स करके हम इसको क्या करेंगे, दस मिनट के लिए रेस्ट पे रख देना है। तो बढ़िया से अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं इस मसाले को और paneer को, यानी कि बढ़िया से कोट होना चाहिए जो paneer है। तो इसको मैंने अच्छे से हाथ से मिक्स कर लिया है और इसे दस मिनट के लिए रेस्ट पे रखेंगे। और प्याज टमाटर है उसको ठंडा करके हमें पीस करके रेडी कर लेना है। अब मैंने गैस के ऊपर कढ़ाई रखा है और उसके अंदर मैं इस चम्मच से दो चम्मच इसके अंदर घी डाल लेती हूँ और एक चम्मच भर के यहाँ पर ऑयल डाल देंगे। आप घी या ऑयल या बटर किसी भी चीज़ में बना सकते हैं, लेकिन घी बटर का जो टेस्ट होता है बिल्कुल अलग आता है, बहुत अच्छा लगता है ऑयल की जगह। तो आप बटर या घी में बना सकते हैं। अब थोड़ा सा घी गर्म हो जाएगा, उसके बाद हम इसके अंदर डाल देंगे paneer को और paneer को डाल करके इस तरीके से चलाते हुए हम इसे धीमी आंच पे थोड़ी देर के लिए इसे भून लेना है। दो तीन मिनट हमें भूनेंगे और बीच में इसे चलाते रहिएगा, नहीं तो नीचे से जो paneer है ना वो पकड़ लेगा। तो देख सकते हैं यहाँ पर पकड़ लिया है और बीच से मैं दो बार चलाई, उसके बाद थोड़ा सा मैंने छोड़ दिया तो देखिए पकड़ लिया है और अच्छे से मैं चला लेती हूँ। और इसको थोड़े से भून लेंगे, यानी कि पका लेंगे मसाले को। मसाले को ही हमें पकाना है क्योंकि मसाला कच्चा है। और उसके बाद हम डाल देंगे ये वाला पेस्ट जो हमने टमाटर और प्याज का बनाया था। और सभी मसाले को मैं यहाँ पर डाल लेती हूँ। तो जो मैंने पेस्ट बनाया था वो बहुत ज़्यादा लग रहा था मुझे, तो मैंने उसमें से थोड़ा सा बचा लिया है, यानी कि रख दी हूँ और आधा मैंने इसमें डाल दिया है। अब यहाँ पर अच्छे से मिक्स करके थोड़ा सा हम नमक डाल लेंगे इसके अंदर, क्योंकि नमक हमने पहले भी डाल रखा है तो उसी हिसाब से डालेंगे, बहुत ज़्यादा नमक नहीं डालना है, नहीं तो ज़्यादा हो जाएगा तो सब्ज़ी अच्छी नहीं लगेगी। तो अपने हिसाब से ही डालें और बढ़िया से चला करके अब हमें ज़्यादा पकाना नहीं है। अब यहाँ पर मिक्स करके हम गर्म पानी ऐड कर लेंगे। तो आप अपनी gravy के अनुसार यहाँ पर पानी ऐड करें, लेकिन गर्म पानी ही ऐड करें क्योंकि सब्ज़ी ऑलरेडी ये रेडी है। तो पानी कच्चा रहेगा तो ज़्यादा टाइम लगेगा उसे पकाने में और गर्म करने में, और सब्ज़ी के अंदर कच्चा पानी डालने से टेस्ट थोड़ा अलग हो जाता है। तो मैं सजेस्ट करूँगी कि आप गर्म पानी ही डालें।
और उसके बाद चला करके यहाँ पर थोड़ा सा कस्तूरी मेथी डालेंगे, हरा धनिया पत्ती डाल लेते हैं और डाल करके इसे हम ढक करके और दो से तीन मिनट के लिए पका लेते हैं बिल्कुल धीमी आंच पे। ऑलरेडी सब कुछ पक गया है, रेडी है, तो ढक देते हैं दो तीन मिनट के लिए इसे। उसके बाद हम खोल के देखते हैं। तो दो तीन मिनट हो चुका है फ्रेंड्स, देख सकते हैं। और मैं गैस पे से उतार करके यहाँ पर लेकर आ गई हूँ और काफ़ी इसमें से भाप निकल रहा है। सब्जी अभी काफ़ी गर्म है, लेकिन देख सकते हैं इसका लुक बहुत ही बढ़िया लग रहा है। इसका टेक्सचर, कलर बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा है। देख सकते हैं फ्रेंड, बहुत ही मस्त बनी है सब्जी, काफ़ी टेस्टी बनी हुई है, देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो आप भी इस तरीके से एक बार बनाएं, ट्राई ज़रूर करें। और इसको आप रोटी, चपाती, पराठा, लच्छा पराठा के साथ इसे सर्व कर सकते हैं। बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। और यकीन मानिए फ्रेंड्स, बहुत बहुत ज़्यादा टेस्टी बनी हुई है। और इसकी ख़ास बात यह है कि हमने इसे घर की बेसिक मसाले, घर की चीज़ों से बनाया है। बहुत ज़्यादा हमने इसमें खर्चा नहीं किया है, कोई चीज़ हमने बाहर से नहीं मंगाया है, सिर्फ और सिर्फ हमने paneer बाहर से मंगाया है। और बहुत बहुत ज़्यादा टेस्टी हमारी सब्ज़ी बन के रेडी हुई है। बिल्कुल ढाबे रेस्टोरेंट जैसे इसका जो लुक है लग रहा है। और तो आप भी एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें और उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को पसंद आया होगा। पसंद आया है तो लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।